बड़ी खबर की जहां मंसोर रेलवे रूट पर हाथसा हो गया मालगाडी के इंजन से टकराया ट्रॉला और इस दोनान एक बड़ा हाथसा सामने आया है इंजन के आगे लगा लोहे का हिस्सा छटे ग्रस्त हो गया मानन खेडा रेलवे पूल के पास के घटना बताई गई है दोहरी करण के काम के दौरा ये हाथसा हुआ है ट्रॉले का पिछला हिस्सा ट्रेन के इंजिन से टकराया मरम्मत के बाद माल गाड़ी को रवाना किया गया है कुछ ट्रेने लेट भी हुई है तो एक तरफ जहां रत्लाम मंदसौर रेलवे रूट पर हादसा देखने को मिला और यहां पर माल गाड़ी के इंजिन से ट्रॉला टकराया इंजिन के आगे लोहे का हिस्सा शर्तिग्रस्त हो गया है सुधीर संबदता साजुर गए है सुधीर क्या जानकारी मिल रही है क्या आप सब कुछ ठीक है वहाँ अब तो all is well है रूट जो है क्लियर कर दिया गया था रात में ही जो कुछ टिने लेट हुई थी उनको जो है वो टाइम पर चलने लगी है दरसल रतलाम मनसौर नीमच जो है रेलवे के जो डबली करण का काम यहाँ पर चल रहा है इसे दोरान एक JCB को यहाँ पर उतारा जा रहा था जो ट्रॉले की मदद से रेलिवे ट्रेक के बίगल में JCB को उतारा गया था जैसे ही ट्रॉला पलिटा उसी दोरान जो है मनसौर की और से एक मालगारी आती है और ट्रॉले का पिछला हिस्सा जो है माल गाली के इंburger ते टकरा जाता है तो इसी बज़ते जो इंगन का अगला हिस्सा है जिसमें지 लोहे का एंगल लगा होता है वो डेमेज हो गया और तद्काल जो है माल कारी को रोक कर गारी को धीरे धीरे जो है टूर्डर इस्टेशन जो पास में ही है वहाँ पे लाए जाता है इसके बाद रतलाम का इंजिनरिंग जो विभाग है उसके आलाधी काई भी पहुंचके उस एंगल को ठीक करते हैं और मालगारी को रवाना किया जाता है चुकि बहुत कम हिस्सा जो टकराया था इसलिए बड़ा हास्ता टला है अगर ट्रॉले का ज्यादा हिस्सा टकरा था तो बड़ा कुछ हास्ता हो सकता था तो गनीमत रही कि एक बड़ा हास्ता टला है और उसके वज़े से जो रतलाम नीमच जो रेलेवे रूट है सिक्टरी पूरे जो सेक्टियन उसको यहां पे क्लियर किया गया और रेले इस पूरे मामले में याज की आदेश भी जारी किये है जी बहुत शुक्रिया आशुदीर जानकारी साजह करने के लिए और अब बात करेंगे नर्वदापुरम की जहां सरकारी बोटिंग स्कूल में एक छात्र के साथ यौन शोषण का आरोप लगा है पेडित और आरोपी सभी नावालिक बताए गए हैं छात्र के साथ पाच आरोपियों ने सामोहिक यौन शोषण किया स्कूल प्रबना ने मामले में कारवाई में देरी की टीसी लेकर पेडित की पिता ने पुलिस में शिकायत भी दर्ज करवाई बड़ी खबर नर्वदापुरम में जहां सरकारी बोडिंग स्कूल में एक छात्र के साथ यौन शोषण का मामला है पेडित और आरोपियों सभी नावालिक बताई जा रहे हैं छात्र के साथ पाच आरोपियों ने यौन शोषण जैसी सामोहिक वारदात को अन्याम दिया है इस्कूल प्रवद्णा ने मामले में कारवाई मिंदेरी की है वह दूसरी तरफ टीसी लेकर पेडित की पिता ने पूलिस में शिकायत भी दर्ज करवा दिए आज एक नावालिक पिडित छात्र अपने परिजनों के साथ आने पर आया और उसने रिपोर्ट किया है कि वर्स 2022 जुलाई 2022 उसने एक विद्धाले में प्रिवेश लिया था होस्टल में वो रहता था तो उसी के जो सह पार्टी और एक दो ग्लास सेनियर बच्चे हैं नावालिक हैं वो भी पांच बच्चों ने उसके साथ यौन सो संट किया वर्स 2022 में और उसके बाद उसी वर्स में एक बार और उन्होंने यौन सो संट किया और अंतिम बार दिसंबर 2023 में उसके साथ यौन अब मामले का खुलासा हो रहा है? इसकूल प्रवंदन को शिकायद की लेकिन इसकूल प्रवंदन ने कोई कारवाई नहीं की थी लेहाज आप पुलिस के पास पहुचे उसके पिता और लिखेट शिकायद की और अब यह अपराद दर्ज हुआ है अब शुक्रिया आप जानकारी साजा करनी के लिए तो सरकारी बोर्डिंग स्कूल में यौन शोशन का यह पूरा मामला है हाला कि अब इस पूरे मामले में जो शिकायद भी रच कर दी गई है पिता की तरफ से आगे जांच परताल के बाद यह पता चल पाएगा कि आखिर कब और कैसे इसको अंजाम दिया गया खबर दुरुग से जहां स्वाइन फ्लू से एक और मौत का मामला सामने है मौत का आखड़ा बढ़कर अब चार हो चुका है तेरा मरीजों का अस्पताल में इलाच चल रहा है एक महिने में स्वाइन फ्लू के 23 मरीज मिले अलर्ट पर स्वास्ट विभाग नज़र आ रहा है लगातार स्वाइन फ्लू के मामले सामने आ रही है और अब भी एक और मौत स्वाइन फ्लू की वजह से मौत का आखड़ा चार हो गया है इससे पहले तीन मरीजों की मौत हो गई थी जो स्वाइन फ्लू से पीडेट थे तेरा मरीजों का अस्पतार में लाच चल रहा है दूसरी तरफ स्वास्त अमला की तरफ से लगतारी आश्वासन दिया जा रहा है कि तयारी जोरो पर है किसी भी परिस्टी में स्वाइन फ्लू से निपटने के लिए अस्पताल तयार है डॉक्तर तयार है और साथी स्पेशल बेड्स की भी ववस्ता यहाँ पर की गई है मितलेश संबादाता साजूर गय है मितलिश क्या वज़ा है जो लगाता स्वाइन फ्लू के केसे आ रहे हैं क्या जागरुपता की कमी है एक मेहने के बात के आए पकर तेईस मरीज वह सामने आये हैं और जिसमें तेरा जो मरीज है उनका विविन अस्पतालों में इलाज चल रहा है एक बहतर उनको इलाज मिले पहला यह प्रयास होगा दूसरा यह प्रयास होगा कि यदि स्वाइन के और यदि मरीज मिलते हैं तो उनको किस तरह से इलाज दिया जाए और तीसरी बात यह है कि जागरुकता के लिए प्रयास किये जा रहे है और साथिकाथ जहां भी ऐसे मरीज मिले हैं, वहां पर शिवेद लगाए जारे हैं और यह देखा जा रहा है कि आधिल कर वज़ा क्या थी तो चारो ओर से प्रैस के जारे हैं, एडवाइजरी भी जारे की गई है, सांसी वहाज पुरितर से अलाइट है कोशिश ही है कि जल सी जल दी इतने लिखता जासा कि जो जो फैल रहा है, कमण जो फैल रहा है, उसको रोका जा सके कॉंग्रेस स्वधायत देविंदर यादव के आज पेशी होनी है, साथ दिन के न्याएक रिमान के बाद बलदा बाजार कोट में पेश हो सकते हैं बलदा बाजार जिले में 10 जून को हुई हिंसा के मामले में गिरफतार हुए हैं देविंदर यादव और 17 अगस्त को हुए थी गिरफतार राइपूर सेंट्रल जेल में बंध हैं देविंदर यादव, 27 अगस्त को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये पेशी हुई थी साथ दिन के नायक रिमान पर आज जो रिमान है वो खत्म हो रही है दर असल बलदा बजार में जिस तरीके से हिंसा हुई है उनके ये मुख आरूपी कहे जा रहे हैं और इसके चलते इने जेल हुखे जागया है योगेश आज पेशी है विधायक दिविंद्रे आदव की जी बिल्कुल आपको बता दे की दस जून को बलदा बजार में हुई हिंसा और आज जनी के बाद आखिरकार पुलीस ने जब 17 अगस्त को उनको गिरपतार किया तो फिर आज बलदा बजार में उनकी पेशी हो सकत हैं क्योंकि 17 अगस्त को जब उनको गिरपतार किया गया था तो साथ दिन तक उसकी नियाए करिमान बढ़ाए गी थी उसके बाद फिर साथ दिन तक और आज उनकी नियाए करिमान 3 सितंबर को खतम हो रही है से में कहा भी जा सकता है और यह भी कि देव नियादा की जो से 17 अगस्त को उनको गिरपतार किया था कांग्रेस समर्तकों ने भी यहां पर प्रदसन किया था प्रदसन के बावजूद भी विधायक को ग्यारा बारा बजे रात को यहां कोट लाया गया कोट के बाद आखिर का उनकी गिरपतारी की गए गिरपतारी के बाद उनको सेंट करें दो पेशी में वाली कषंच कर सामने आता है मध्य प्रदेश में आज से बेजेपी का सदसिता भ्यान शुरू होगा स्यम डॉक्टर मोहान यादब ग्रहन करेंगे सदसिता अखो लोगों को बीजेपी जोड रही है अपने साथ और ऐसे में सदसिता अभ्यान की जिमिदारी प्रदेश के अध्यक्ष वीडी शर्मा को दी गई है और साथी प्रदेश के प्रभारी की भी जिमिदारी है सदसिता ग्रहन कराने की लोगों को ज़्याद से ज़्यादा कु ना केवल मध्यप्रदेश बलकि 36 गड़ में भी आज़ से ही बीजेपी सद्धसता अभ्यान शुरू कर रही है मुख्यमंत्री विश्टुदेव साय बीजेपी की सद्धसता ग्राण करेंगे प्रदेश अध्यक्षिय के रंग सिंग्देव सद्धसता दिलाएंगे सांसदों को 20,000 और विधायकों को 10,000 सद्धस से बनाने का टार्गेट दिया गया है तो मध्यप्रदेश और 36 गड़ में बीजेपी सद्धसता अभ्यान को जोड़ देने के लिए कारिक्रम भ्याय उजित किया गया और इसमें अलग अलग जमेदारी दे दी गई है जहां सांसदों को 20,000 और विधायकों को 10,000 सद्धस से बनाने का टार्गेट दिया गया है 36 गड़ में भी बीजेपी सद्धसता अभ्यान शिरू होने जा रहा है और स्यमसाय खुद बीजेपी की सद्धसता ग्रहन करने वाले हैं प्रदेश अंत्यक्षय केरन सिंग्डेव उन्हें सद्धसता दिलाएंगे त्वाई ऑक्तूवर 31 ऑक्तूवर तक ये पूरा भ्यान चलने वाला है पांच संभा के मैतिस दिलों में चार सितंबर से अभ्यान की शिरुवात होगी करेंगे राइपोर से संभादाता यूगल तीवारी और भोपाल से वासु चौरे जुड़ गए तो सबसे पहले तो यूगल आपके पास आते हैं चार गड़ में बीजेपी सदस्यता अभ्यान की शुरुवात हो रही है और आज मुखमंतरी खुद बीजेपी की सदस्यता लेने वाले हैं जो बिलकुल देखे च्छे साल बाद बीजेपी की सदस्यता है वो सितिल हो जाती है फिर से नए सदस्य बनाये जाते हैं अलग अलग जो इनकी जो बीजेपी की जो धड़े हैं इकाईया है जो प्रकोष्ट हैं उनको जवाबदारी सौपी गई है चाहे वो युवा प्रकोष्ट हो या फिर अन्य प्रकोष्ट सभी को जवाबदारी सौपी गई है आज राधानी रायपूर के इंडोरी स्टोडि वो सदस्यता अभियान के तहद उन्हें सदस्य है वो बनाएंगे इसी तरह पूरे प्रदेश भर में जो कारिगरम है सदस्यता अभियान का बीजेपी का वो चलेगा सांसाद बिधायक के सांसाद जितने भी पदा दिकारी है अहम पदों पर बीजेपी के लोग जो हैं उन्हें उनका टार्गेट है वो सौप दिया गया है इसकुल कालेश से ले करके तमाम जहां पर जो बच्चे हैं जो अठारा वर्स के अधिक हो चुके हैं उन्हें सदस्यता अभ्यान है वो दिलाये जाएगा इसके अलावा पूरे तरह से इस अभ्यान को मोनेटरिंग करने के लिए अलग अलग जो दवाबदारी है वो सौपी गई है सदस्यता अभ्यान के जो प्रमुक है वो नियुक्त कर दिये गए हैं तो कुल मिला कर ये कहा जा सकता है कि एक बड़ा टास्क है बीजेपी के बड किमी कितने हैं जो सदस्यता लेंगे लेंगे और फिर मद्वदेश की जो पैसाथ हजार बूत हैं सभी बूतों पर सदस्यता अभ्यान जो है वो शुरू हो जाएगा हर बूत पर बीजेपी ने दो सो लोगों को जोडने का लक्ष रखा और पूरे मद्वदेश की अगर बात करें तो बीजेपी ने देड़ करो वाली पार्टी अपने कैडर को मजबूत करने वाली पार्टी है और यही वज़ा है कि मद्वदेश में बीजेपी को एक के बाद एक सफलता है मिली है चाहे वो विधान सभा का चुनाओ हो लोग सभा का चुनाओ हो और फिर उप चुनाओ की बात करें तो एक बड़ा अभ परचीओं के माध्यम से भी जो सदस्ता है वो होगी और बार्चोड भी बीजेपी ने जारी किया है जिसको स्कैन करते ही जो बीजेपी का सदस्ता पाम में वो खुल जाएगा और उसके तहट भी सदस्ता जो है वो की जा सकती ही यानि की टेक्नोलोजी का भी भरपूर इस्तम पर ग्रामिडों को गुस्सा फोट पड़ा तिया य। य doctrineилась तीम से नाराज की भी जताई घ्रामिडों की विरोध के बाद वापस लोटी है टीम डेखिए तश्वीर आपको दिखा रहे हैं जहां विरोध जाहर किया गया है बच्चों की मौत के मामले की जाच करने के लिए टीम पहुची थी। किम को वापस आना पड़ा ग्रामिनों के भारी विरोध का सामना करना पड़ा तीका करण में दो बच्चों की मौत के बाद से मामला काफी गर्माया हुआ है और अब स्वास्त विभाग के लिए बहुत बड़ी परिशानी खड़ी हो गई वालूड एक्टरिस और बीजेपी सांसत कांगना रनाथ को फिल्म एमजेंसी के लिए जबलपूर हाई कोट ने नोटिस जारी कर दिया और इसके लावा मनी करनी का प्रोडेक्शन के इंदर सरकार, राज्जी सरकार और सेंसर बोर्ट समेटे से जुड़े सभी पक्षकारों को नोटिस दिया गया है आपको बता दें कि सिख संगत जवलपूर और श्री गुरू सिंग सभाइन दोर ने जन्हीती याच को दैर कर फिल्म पर बैन लगाने की मांग की कोट ने कहा कि कोविट काल की दुरान हमने देखा है कि सिख कम्यूनिटी ने आगे आकर सेवा की है गुरू द्वारों में ऑक्सिजन से लेकर खाना उपलब्ड कराया है सिख समुदाई की सेवा पर सवाल नहीं उठाया जा सकता और इस पर आज फिर सुनवाई होने वाली है तवाई खरगोर में भारी बारिष में निर्मारा धीन मंदिर गिर गया सिंगाजी महराज का निर्मारा धीन मंदिर गिर गया बता दे कि मलबे में दबकार एक की मौत हो गई है पाच मजदूर घायल हो गई है विस्तान थाने कि ये मोगर गाउं की घटना है और यहां पर भारी बारिश में निर्माना धीन मंदिर गिर गया है सिंगाजी महाराज का निर्माना धीन ये मंदिर था जिसका निर्मान किया आ रहा था लेकिन उससे पहले ही तेज बारिश होने की वज़ह से ये मंदिर गिर गया और मलबे में दबने की वज़ह से एक की मौत हो गई है पाच मजदूर घायल बताए जा रहे हैं मलबे से मजदूर को बाहर निकाल दे की भी तस्वीर आप तक पहुचा रहे हैं पुलिस प्रिशासन की टीम ग्रामेर इलाके यहाँ पर जत्ते भी लोग थे मौजूद वो पहुच गए और देखिए निर्माना धीन मंदिर के नीचे से कैसे उस मजदूर को निकाला जा रहा है एक की मौत हो गई है पाँच मजदूर घायल हुए है निर्माना धीन और रैसे में तेज बारिश होने की वज़ह से कच्चा होने की वज़ह से यह मंदिर गिर कया पाँच लोग आए है यह कोई चातत बार रहे थे जो नीचे वो असादी वाहे लगा था वो तसने से चाट किरने से इनके चुछा नहीं है सुकमा में पाच नकसलियों ने सरेंडर कर दिया है और एक महिला समेट पाच नकसलियों ने सरेंडर किया है दो नकसली उपर एक एक लाख का इनाम भी घोशित था पूलिस के सामें इन सभी नकसली ने आत्म समरपड किया है जिन में पाँच नकसली बताय जाने एक महिला भी शामिल है और इनामी ये नकसली थे जिन्नोंने कई बारदातों को जाम दिया था चार पुरुष और एक महिल नकसली ने आत्म समरपड किया है सरकार के मुख धारस जुने का फैस्नल लिया है और अब एक और बड़ी सफलताई से कहेंगे क्योंकि लगतार नकसलीों के सरेंडर की खबरें सामने आ रही है 36 गर में एक बार फिर से जीरम कान पर सियासत गर्मा गई है विदान सब्द्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग ने जीरम जांचायो की रिपोर्ट को सारवजनिक करने की बात कही है वहीं इस मामले पर पूर्व सीय भुपेश बगेल का बयान भी सामने आया पूपेश बगेल ने कहा है कि जीरम कान का सच सामने आना चाहिए लेकिन उसे सामने आने नहीं दिया जा रहा है एक बार फिर से जीरम कान पर सियासत तेज है और ऐसे में विधान सभा के जो ध्यक्ष है डॉक्टर रमन सिंग जो की पूर्व मुख्यमंत्री भी 36 गड़ के रह चुके हैं उन्होंने जीरम जाच आयो की रिपोर्ट को सारवजलिक करने की बात कही है तो इस पर भूपेश ब और बीदान सभा की प्रकृया हो गी उस देन वह लोग इल्यक्त हो जाएगा वड़ान चाहिए का विद्डान चाहिए खिरा हुग्ष्ण को से लोग उपशक हो जायेगा मत आवच रिपोर्ट है उस में वर का को सच्चाई होगी या तो तोल मनूर उनके पेस किया गया जब मैंने 210 सी आयोग को गठंग कर दिया तब कैसे रीपोर्ट को प्रस्तूत करें तो आधिक दराज सरकार को प्रस्तूत किया नहीं आयोगने तो प्रस्तूत करें तो और अपका बज अश्पुर से है जहां जन आक्रोश महारैली को लेकार उराउं समाज में दो फोर्ड हो दरसल दीपू बगीचा इस्तित पूजा स्थल में कतित ताला बने की जुटी खबर परचारित कर जनाक्रोश महा रैली का आयूजन कर रही है। नहीं होने की अपील की विधाय का कहना है कि सरना पूजास्थल को सील नहीं किया गया है। उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि हमारा पूजा इस्थल दीपु बगीचा को इस्थानिय प्रशाशन के द्वारा सील किया गया। उसका खंडन के लिए जो है हम लोग यहां पर उपस्थित हुए हैं। उनके द्वारा जो कहा गया कि तीन तारिक को जो आकरोस अंदोलन जो पढ़ा राजी पढ़ा के द्वारा किया जा रहा है। ब्रामक है ऐसा कहा है उसका हम लोग खंडन करते हैं। आप देख सकते हैं यहां जो ताला लगा है यह दस अगस्थ के कारवाही हुआ है। उसके संब्ध में मैं आवगत कराना चाहता हूं कि जो सूचना प्राप्ट हो रही है उसमें यह जनकारियर यह सामने की दीपु बगीचा इस थल को प्रसाशन के द्वारा सील कर दिया गया है। विजयपुर और बुधनी उप्चनाव की तारीखों कैलान भले ही ना हुआ हो लेकिन इतना तैह हो जा रहा है कि यहां सियाजी जंग रोचक होने वाली है। सुपिक्षित नेताओं के संपर्क में है। कॉंग्रेस से पाला बदल कर बीजेपी में राम निवास रावत ही यहां से बीजेपी कानिडिर होंगे। यह तैह हैं देखते हुए कॉंग्रेस बीजेपी के ही किसी ऐसे नेता को मैदान में उतार सकती है।